पहले जब आप बीहड़ में पहली बार कूदे तो ये इतना कठोर निर्णय आपने एकदम क्यों ले लिया कि चलो जंगल चलें?
वो ऐसा था कि जो इंसान सुख के जीवन में पला हो और दुख नाम की चीज़ जिसने भविष्य में कभी एहसास नहीं की ना हो और एकाएकी मुसीबत का उसके ऊपर पहाड़ टूट पड़े। मेरा पिता बहत्तर बीघा ज़मीन का जिम्मेदार था और जिसका पुत्र सड़क पर खड़ा कर दिया जाए तो मैंने अपने आप से ये निर्णय लिया कि इस ज़िंदगी में मैं अपने किसी के आगे, अपने या दूर के या किसी व्यवहारी के आगे हाथ फैलाने नहीं जाऊंगा। जिस इंसान के पास जाता वो मुझे यही कहता कि तू कुपुत्र पैदा हुआ है, अपने बाप की संपत्ति लौंडपन में आकर के तूने बर्बाद कर दी और कुछ यहाँ मांगने के वास्ते आ गया। मैंने अपनी ज़िंदगी से खेल गया और मेरा मेन मकसद था कि मेरी ये उम्र पूरी ना आ सके और मुझे किसी के आगे हाथ न फैलाना पड़े। बागी जीवन एक पतन का रास्ता है। चींटी के पर जमते हैं तो मरने के लिए जमते हैं। बस मौत की प्रतीक्षा में मैं जंगल में कूदा था, मगर प्रभु को वो मंजूर ना हुई।
तो फिर ये गिरोह आपने फिर कब कैसे बनाना शुरू किया? पहले तो अकेले कूदे थे आप।
अकेले कूदे। जिस समय जंगल में आया था मैं चौरे क्षेत्र का बदमाश था। जब बदमाशी जीवन हमने ग्रहण किया। मध्य प्रदेश में सबसे भयंकर और विकराल जंगल है। धीरे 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 कोशिश की, मानव के लिए असंभव नामक कोई चीज़ पर्याप्त है ही नहीं जो पा ना सके। प्रयत्नशील बनके उसे अपना मार्ग देखना चाहिए, मार्ग को न छोड़े तो उसके लिए मंजिल आसान है, कोई भी कोर पकड़ ले, कोई भी रास्ता हो।
तो गिरोह का संगठन कब शुरू किया आपने?
ये तो रामपुरा क्षेत्र से जब दफ़ा पच्चीस के चालान के उपरांत जब हमारी जमानत होके आई, उसी वक्त से मैं वहाँ से निकल आया, जिला भिंड आया। जिला भिंड में मैं लाहर थाने में ज़्यादा कर कर रहा। लाहर थाना एक तो पहुज नदी का सीमा बॉर्डर पड़ जाता है और दूसरा दो कोस हटके उसे डांग का वातावरण वहाँ मिलता है। उतार है कहने का मतलब मध्य प्रदेश और यूपी का। जब इस तलाश में मैं बना रहा तो धीरे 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 सूत्र मिल गए, सहारा मिल गया, मैं इस मार्ग में चला गया, साथ हो गया।
तो, तो जंगल का।